नमस्कार दोस्तों, welcome to government exam info. तो देखिए फाइनली जो मैंने आपको कुछ हफ्ते पहले बताया था, आ, मैंने आपको एक पूरा लिस्ट दिखाया था कि कौन-कौन सी uksssc की नई वैकेंसी जारी होने वाली है। उसमें से कुछ वैकेंसीज आपकी आ चुकी हैं और आपने थंबनेल में देख लिया होगा सहायक कृषि अधिकारी का जो आपका नोटिफिकेशन है ऑफिशियल। इसके अलावा कुछ और पोस्टें हैं इसके अंतर्गत। ओवरऑल 400 से ज़्यादा पोस्टें हैं यहाँ पर और इसमें इन सभी पोस्टों पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है फाइनली। कुछ लोग पूछ भी रहे थे इसके बारे में कि आपने बताया था इसका नोटिफिकेशन कब आएगा, तो मैंने कहा था कि सितंबर लास्ट या फिर अक्टूबर फर्स्ट वीक तक आने की संभावना है और आने वाले समय में और भी इसके वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगे। तो जो मैंने आपको लिस्ट दिखाया था उसके अंतर्गत जितने भी पोस्टें थे वो सारे तो नहीं आए हैं अभी, लेकिन 400 से ज़्यादा पोस्टें आ चुकी हैं। ठीक है, तो एक एक करके और भी पोस्टें आएंगी। मैंने आपको ये भी बताया था कि जो भी एक कैटेगरी वाले पोस्ट हैं, ठीक है, जैसे कि सहायक कृषि अधिकारी या इसी कैटेगरी में जो अन्य पोस्टें आते हैं उसका नोटिफिकेशन कंबाइन करके uksssc निकालता है। तो इसी वजह से अब अगली जो पोस्टें होंगी वो एक कैटेगरी की होंगी और इसके बाद अन्य जो पोस्टें होंगी वो उसी कैटेगरी की। खैर उसकी हम बाद में बात करेंगे जब नोटिफिकेशन आएगा। फिलहाल आज का ये काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट आ चुका है आप सभी के लिए। टोटल पोस्टों की अगर बात करें तो कौन-कौन से पोस्ट हैं यहाँ पर आप वैसे तो देख सकते हैं। जो वर्ग 3 कृषि अधिकारी की बात की गई थी, वर्ग 3 की 188 पोस्टें हैं। ठीक है, और इसमें अगर बात करें तो कुछ और पोस्टें हैं जैसे कि विकास शाखा, उद्यान विकास शाखा के अंतर्गत 2 पोस्टें हैं। इसके अलावा माफ़ कीजिएगा 26 पोस्टें हैं। इसके अलावा मशरूम विकास अधिकारी के 3 हैं। तो ये सब हम डिटेल में देखेंगे आगे। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं, उसके बाद इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है वो देख लेना। और इस वीडियो को लाइक कर देना सबसे पहले तो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना इसी तरह के सभी अपडेट्स और एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए, और हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर देना। देखिए विज्ञापन प्रकाशन की तिथि 1 अक्टूबर 2021, ऑनलाइन आवेदन जो है आपका 5 अक्टूबर 2021 से होगा। लास्ट डेट इसका जो है वो है 18 नवंबर 2021। तो काफ़ी अच्छा खासा टाइम दिया गया है इसके अप्लाई एप्लीकेशन के लिए। देखिए इसको प्लीज़ शेयर कर देना। कई बार ऐसा होता है कि जो नोटिफिकेशन का अपडेट है वो नहीं मिलता है, हालांकि आजकल सभी सोशल मीडिया का यूज़ करते हैं तो ज़्यादातर कैंडिडेट के पास पहुंच जाता है, लेकिन फिर भी मुझे कई बार एग्ज़ाम का जो नोटिफिकेशन है उसका डेट ख़त्म हो जाता है, उसके बाद कमेंट आता है कि ये नोटिफिकेशन कब जारी हुआ। तो सभी तक ये अपडेट पहुंचना ज़रूरी है। लिखित परीक्षा, परीक्षा जो होगा आपका वो बाईस मार्च, माफ़ कीजिएगा मार्च 2022 में होगा। ठीक, और जो आपका लास्ट डेट है फीस सबमिशन का वो है 20 नवंबर 2021। इसके बाद हम डायरेक्ट आते हैं पॉइंट पर और बात कर लेते हैं आपके पोस्टों की। पहला जो पोस्ट है वो है आपका चारा सहायक ग्रुप 2 का। टोटल इसमें 3 पोस्टें हैं, कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं। देखिए अभी ज़्यादा समय नहीं लेता हूँ क्योंकि आपको खुद चेक करना है ये कौन-कौन सी पोस्टें हैं, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है। फिर भी मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। जैसे शैक्षिक अर्हता की बात करें तो इस पोस्ट के लिए एमएससी कृषि मांगा गया है। दूसरा यहाँ पर अगर ये नहीं है तो फार्म प्रबंधन में 3 वर्ष के अनुभव के साथ बीएससी कृषि यहाँ पर चल जाएगा, लेकिन बीएससी वालों के लिए अनुभव होना चाहिए 3 साल का। अगर अनुभव नहीं है तो एमएससी कृषि होना ज़रूरी है। लेवल 5 का है तो ठीक ठाक है यहाँ पर।
रिटन एग्ज़ाम वही होता है आपका जो ग्रुप सी का होगा, ठीक है। और इसका जो सिलेबस है वो आपको देखने को मिल जाएगा वेबसाइट पर ऑफिशियली, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें चारा सहायक ग्रुप तीन का, तो ग्रुप थ्री के अंतर्गत दो पोस्टें हैं, लेवल फोर का रहेगा, एक लेवल कम है इसमें, ठीक है। और इसमें भी आपका बीएससी कृषि होना चाहिए, इसमें एमएससी नहीं मांगा गया है। इसके बाद अगला पोस्ट है आपका खाद्य प्रसंस्करण वर्ग दो का, एक पोस्ट है इसके लिए, इसमें लेवल फाइव का रहेगा। इसमें आपका बीएससी या फिर बीएससी कृषि के उपरांत फल संरक्षण में स्नातकोत्तर डिप्लोमा ये होना चाहिए। तो देखिए आप खुद से पढ़ लेना, क्योंकि काफ़ी सारे पोस्टें हैं अलग अलग, तो अभी एक एक करके डिटेल में मैं बात नहीं कर सकता हूँ, तो इसी वजह से मैं इसको शेयर कर रहा हूँ टेलीग्राम पर। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो वहाँ पर जाइए, ज्वाइन कीजिए, इस पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए और आसानी से आप इसको अच्छे से पढ़कर अप्लाई कर सकते हैं पाँच तारीख से, पाँच अक्टूबर से। और चाहें तो आप इसको ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर भी दिया गया है। इसके अलावा अगर बात करें तो सहायक कृषि अधिकारी का, इसका मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। ओवरऑल इसमें एक सौ अट्ठासी पोस्टें हैं, ठीक है। और एक सौ अट्ठासी में से आ, अगर बात करें कैटेगरी वाइज तो किसने कि सामान्य की वन फोर्टी सिक्स हैं, उसमें सैंतीस आरक्षण भी डिवाइडेड है। तो ओवरऑल आप देख लेना। वेतनमान इसमें लेवल फोर का रहेगा। इसमें जो क्वालिफिकेशन है वो है आपका किसी भी मान्यता प्राप्त संस्था या विश्वविद्यालय से कृषि में स्नातक उपाधि बीएससी एग्रीकल्चर, बस इतना मांगा गया, बाकी कुछ भी इसमें नहीं चाहिए। इसके अलावा कुछ और पोस्ट हैं यहाँ आप देख सकते हैं। तो ओवरऑल आपके 400 से ज़्यादा पोस्टों पर यह विज्ञापन निकाल दिया गया है। और एक और पोस्ट है जिसमें 180 के आसपास पोस्ट हैं आपके, औद्योगिक विकास शाखा वर्ग तीन। और इसमें अगर बात करें तो लेवल फोर का ही रहेगा। इसमें जो शैक्षिक अर्हता है वो है आपका बीएससी। बीएससी आप तीन कैटेगरी से हो सकते हैं, जीव विज्ञान से अगर हैं तो आप कर सकते हैं, बीएससी एग्रीकल्चर है तो आप कर सकते हैं, बीएससी उद्यान है तो आप कर सकते हैं, ठीक। इसके अलावा अगर बात करें रिटन एग्ज़ाम तो one by four negative marking ये सब तो आपको पता ही है, नहीं भी बताया तो पता होगा ही आपको और पता लग ही जाता है नेगेटिव मार्किंग का, वन बाई फोर ही रहता है आपका। इसके अलावा बात करें तो फ़ीस यहाँ पर दिया गया है, ठीक है, तीन सौ रुपये। वैसे तो आप लोगों को मालूम होगा सीएम ने घोषणा किया था कि फ़ीस नहीं लिया जाएगा, हालांकि जो आपका यहाँ पर नोट भी दिया गया है कि निर्धारित तिथि तक शुल्क जब आयोग के खाते में प्राप्त होने पर ही आवेदन पत्र पूर्ण रूप से भरा माना जाएगा। तो ऐसा लगने लग नहीं रहा है कि जो सीएम है उनका ऑर्डर फॉलो किया गया है। मे बी सीएम ने सिर्फ घोषणा कर दी हो और इसका कोई ऑफिशियल ऑर्डर ना दिया हो कमीशंस को, आयोगों को, ठीक है। तो कुछ लोग कमेंट करके कहेंगे कि फ़ीस माफ़ है, लेकिन यहाँ पर फ़ीस कैसे दिया गया है। देखिए नोटिफिकेशन में जो बताया गया है वही यहाँ पर बताया जा रहा है, ठीक है। तो अब जो भी है यहाँ पर ऑफिशियली जो अपडेट है वो ये है कि आपके पोस्टें आ चुकी हैं, इसमें फ़ीस भी आपको सबमिट करना पड़ेगा। फ़ीस आपका मैंने बता दिया है तीन सौ रुपये है अनारक्षित और ओबीसी के लिए, बाकी सभी के लिए एक सौ पचास रुपये यहाँ पर है।
तो देखिए, अगर फ़ीस का कुछ रिलैक्सेशन होगा तो ऑनलाइन फॉर्म भरते वक्त आपको पता चल जाएगा कि आपको ऑप्शन आ रहा है फ़ीस भरने का या नहीं। अगर नहीं होगा तो ऐसा कोई ऑप्शन नहीं आएगा, आपको फ़ीस सबमिट करना ही पड़ेगा, ठीक है। चाहे सीएम ने घोषणा की हो सोशल मीडिया पर या जहाँ जैसे भी किया हो, लेकिन घोषणा से कोई फ़र्क नहीं पड़ता जब तक ऑर्डर ना दिया जाए कमीशन आयोगों को, ठीक है। तो ये तो कहा गया था कि हर एक एग्ज़ाम में, इस साल के हर एक एग्ज़ाम में आने वाली भर्तियों के लिए जो फ़ीस है वो नल रहेगा, यानी कि ज़ीरो, कोई फ़ीस नहीं रहेगा। पर ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है। तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं इसके बारे में क्या कहना है आपका। मे बी बाद में कोई अन्य वैकेंसी में ऐसा कुछ अपडेट आ जाए। फिलहाल ये काफ़ी बड़ी अपडेट आ चुकी है इस महीने की फर्स्ट तारीख को। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना और वीडियो को शेयर जरूर कर देना सभी के साथ। तो बस आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। धन्यवाद।